नमस्कार, राम राम, जय गौ माता मित्रों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। और मित्रों, अभी आप मेरे पीछे देख रहे हैं बैकग्राउंड में जिस रास्ते से मैं गायों को सुबह सुबह जल्दी लेके आता हूँ, तो अभी क्या है कि धूप उतनी चढ़ी नहीं है और बादल हो रखे, अगर आप देख रहे हैं तो हल्के बादल है, तो धूप अभी सूर्योदय हो जाता है लगभग, लेकिन हुआ नहीं अभी फ़िलहाल इस दिशा में है, होता है पूर्व दिशा में, तो हुआ नहीं है। तो अभी देखो सुबह के समय देखो चारा आप देखेंगे तो गायें बड़े चाव से चर रही है। और अभी जैसे श्रावण का जो महीना है वो धीरे धीरे समाप्ति की ओर है। और देखेंगे तो आप एक पूरा अगर ये जो मैंने किराए के लिए ले रखी है गोचर चरने के लिए, तो अगर देखेंगे तो आप ये देखेंगे चारा धीरे धीरे अभी हरे रंग से पीले रंग में परिवर्तन हो रहा है। आप देखेंगे दूर दूर तक अगर आप देख पा रहे हैं तो इसमें क्या है, जैसे एकदम वो गोल्ड की तरह दिखता है। धीरे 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 इसमें जो एक आ, रंग में है वो परिवर्तन आ रहा है। तो अभी धीरे धीरे अभी अगले पंद्रह दिनों में चारा है, हालांकि बरसात होगी तो चारा नया भी फूटेगा, लेकिन अब चारा है पकाव की ओर जाएगा। तो अब क्या है कि इसमें आ, आगे मैं खैर अलग वीडियो बनाऊंगा bhadwe ka ghee के बारे में, उसके बारे में तो, लेकिन फिर भी आप देखेंगे ये अब इसमें क्या है कि जैसे जैसे चारा पकाव की ओर जाएगा, धूप भी भाद्रपद में और अश्विन माह में थोड़ी तेज़ रहती है, तो मच्छर मक्खी का प्रकोप जो अभी श्रावण मास में ज़्यादा था, क्योंकि बरसात नई नई होती है तो ये जीवों की वृद्धि होती है, तो उस वजह से क्या है कि मच्छर मक्खी भी ज़्यादा होती है, तो उस वो धीरे धीरे अब क्या है कि जो जीव है वो ख़त्म होने लगे, उनका लाइफ सर्कल है वो धीरे धीरे ख़त्म होने लगेगा। तो गायें अभी क्या है कि गायों में मतलब हमारे यहाँ आपके कहते हैं भाई गायों में जो नया खून है वो श्रावण में नहीं बनता, क्योंकि श्रावण में मच्छर मक्खी ज़्यादा रहते हैं। गाय खूब अच्छा हरा हरा मीठा घास चरती है, लेकिन फिर भी क्या है कि वो खाती है और प्लस कच्चा घास होता है तो उसमें एक नेचुरल डीवर्मिंग भी है। तो आप देखेंगे कि नोटिस करेंगे गोबर भी है उस समय श्रावण मास में गायों का बिल्कुल पतला आता है एकदम। आप देखेंगे कि गाय जब गोबर करती है तो एकदम जैसे लगता है जैसे पानी की तरह दसने लगती है, उस टाइप के लगते हैं। और जैसे ही अब चारा पकने लगेगा तो गोबर भी है वो सॉलिड आएगा, ठोस आएगा और उनका एक नेचुरल डीवर्मिंग होगा। तो इस नेचुरल डीवर्मिंग से क्या है कि भाई हमारे इधर कहते हैं कि भाई गायों का कोठा साफ़ हो जाता है। कोठा यानी कि गायों का पेट जो साफ़ हो जाएगा और फिर वो सॉलिड गोबर करने लगेगी। और उस समय क्या है कि मच्छर मक्खी का भी प्रकोप कम हो जाएगा, तो जो भी इनके खाया पिया है वो अंग लगेगा। और अगले मतलब आप देखेंगे अभी श्रावण समाप्ति की ओर है और भाद्रपद पूरा निकल जाएगा और उसमें ये अच्छा घी भी प्रोड्यूस करेगी, दूध भी अच्छा प्रोड्यूस करेगी और जो उसकी दूध की वैल्यू है वो ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है। और कच्चा चारे में क्या होता है कि हमारे यहाँ माना जाता है भी कच्चा चारा थोड़ा जहरीला तो नहीं कह सकते, लेकिन उसका उतना प्रभाव अच्छा प्रभाव नहीं माना जाता। इसे श्रावण मास में ज़्यादा दूध का कंजप्शन भी नहीं होता हमारे इधर, मतलब दूध दही को अवॉइड करते हैं लोग, खाते पीते नहीं है उतना।
और अब भाद्रपद में क्या है, उसकी क्वालिटी ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी और ये असर आप गायों के शरीर पे भी देखोगे आप, और गायें एकदम लोट-पोट हष्ट-पुष्ट हो जाएगी। मतलब उनके शरीर में एक, एक भले ही वो थोड़ा सा देखो चलने की वजह से फिट बॉडी रहती है, लेकिन उनके जो एक चमड़ी का जो ग्लो है ना, स्किन का ग्लो, वो अलग ही हो जाएगा। तो वो आप अगले मतलब देखेंगे वो चारे में अभी इसे असर दिखना शुरू हो चुका है। तो ये क्या है कि छोटी छोटी बातें हैं, मतलब गोपालन में आ, मैं अपने लेवल पे नोटिस करता रहता हूँ चीज़ों को, तो काफ़ी चीज़ें हैं वो एक गोपालक को ध्यान में रखनी चाहिए कि कब आपकी गायों में जो परिवर्तन आता है, और काफ़ी चीज़ें जो है वो मौसम के अनुसार आप उसको ध्यान भी ज़रूर रखें। और आश्विन मास आते आते तो मतलब वैसे भी जैसे ये जीव जंतु है वो समाप्त हो जाएंगे, मच्छर मक्खी कीड़े मकोड़े हैं, तो उसमें गायों को फिर क्या है पूरे सर्दियों में ये जो अभी आप देख रहे हो ना, ये जो चारा है, ऐसा मान लो कि ये इनके लिए एक स्पेशल डाइट है पूरे बारह महीने की। तो वो स्पेशल डाइट इनके लिए अभी ये बननी तैयार हो गई, एकदम गोल्डन कलर चालू हो गया है। तो अगर मित्रों वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए, जो नए व्यूअर्स है प्लीज़ चैनल को ज़रूर सपोर्ट करो, सब्सक्राइब करो। धन्यवाद मित्रों, जय गौ माता, राम राम।